जो छपरा का घटना है बिल्कुल ही मतलब कि शर्मसार करने वाली घटना है बिहार को। इनसे किसी भी घटना के बारे में पूछिए तो एकदम हाँ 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 हो।
मालूम नहीं हमको। छपरा मामला पूरी तरह से शांत है और पुलिस के कंट्रोल में है और इस घटना को हम दुखद भी कह सकते हैं और ये भी मांग करते हैं कि जो भी लोग दोषी है उन पर कार्रवाई किया जाए, क्योंकि अपराधियों का कोई जात नहीं होता। और जिस प्रकार से कुछ असामाजिक तत्व इस मामले को जातीय रंग देने में लगे हुए थे, लेकिन पुलिस ने उन पे कार्रवाई की भी की है। कल पीड़ितों से मिलने जो जनजन राष्ट्रीय जनजन पार्टी के जो नेता हैं ashutosh kumar bhumihar समाज के बड़े नेता हैं, तमाम पीड़ित परिवार से मिले जहां पे ये पूरी घटना हुई थी, तमाम चीजों से अवगत भी हुए। जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, जो प्रवक्ता पद पे हैं, जो पुष्कर जी हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो पूरी घटना हुई इसे दुखद कहा जा सकता है और जो भी अभी दोषी लोग फरार चल रहे हैं उनकी गिरफ्तारी पुलिस कब तक कर लेगी। लगातार पुलिस के तरफ से दबिश भी बनाई जा रही है। पुष्कर जी, छपरा कांड जो मामला हुआ, सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि काफी दुखद घटना है। दो घरों के चिराग बुझ गए और कोई भी समाज का व्यक्ति हो, जिस प्रकार से इस पूरे मामले को लेके असामाजिक तत्वों ने इसे जातीय रंग देने का काम किया, सोशल मीडिया पे भड़काऊ भाषण पोस्ट करने का काम किया, पुलिस तो उस पर कार्रवाई की। कल आपके नेता गए थे, क्या सच्चाई दिखी?
देखिए, जो छपरा का घटना है बिल्कुल ही मतलब कि शर्मसार करने वाली घटना है बिहार को। और यह घटना प्रमाणित करता है कि वर्तमान सरकार जो सुशासन के नाम पर, जंगल राज समाप्त करने के नाम पर जिस मुख्यमंत्री को गद्दी पर बैठाया गया, उनके शासन काल में यह घिनौना हरकत, यह घिनौना मतलब कि हथौड़ी से पीट पीट करके हत्या किया गया, तो यह तो प्रमाणित करता है कि प्रशासन के प्रति डर जो है वो बिल्कुल पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है। लोग जो भी देखिए, हम न किसी अपराधी की जात की बात करते हैं, जो जात की बात करते हैं वो जात से राजनीति करके वोट का अपना फायदा लेने की बात करते हैं। हम अपने पार्टी की ओर से यही कहेंगे कि अपराधी का कोई जात नहीं होता, चाहे वह किसी भी जात का हो, अपराधी अपराधी होता है। और उसको जिस प्रकार से जघन्य अपराध छपरा में हुआ है, एकदम तत्काल फास्ट ट्रैक कोर्ट बैठा करके, स्पेशल कोर्ट बैठा करके, और जिसने भी लिया हो, चाहे वो किसी भी समाज का हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, इससे जात का कोई मतलब ही नहीं बनता है।
जिसने भी कानून को हाथ में लिया है,
जो सोशल मीडिया पर, जो न्यूज में इसको जातीय रंग देने का प्रयास कर रहे हैं कि राजपूत भर से जादव हो गया, जादव भर से राजपूत हो गया, अन्य बहुत सारे हम तो देख रहे हैं।
नहीं उन पे कार्रवाई भी की है छपरा पुलिस, ऐसे लोगों पे कार्रवाई की है, एफआईआर दर्ज किया।
हम कह रहे हैं कि घटना होने के बाद ही कार्रवाई करने का क्या फायदा। हम आपको गोली मार दे और बोले क्या I am sorry, मैं बहुत दुखी हूं, इससे क्या फायदा होना है साहब। आपका डर ही समाप्त हो गया है। आपका तो डर होना चाहिए कि इस प्रकार घटना, इस प्रकार ऐसे जघन्य घटना करने से पहले अपराधी सौ बार सोचे, डर तब न होता है। आप कार्रवाई कर दिए, कार्रवाई न किए, जिस घर का दो चिराग बुझ गया उसको वापस लान दीजिए, तब हम जाने कार्रवाई। यह तो अब, अब तो हत्या हो चुका है, जघन्यतम तरीके से हो चुका है, तो अब तो आप तो दिखावा के लिए कुर्की जब्ती, दिखावा के लिए छापामारी, इतना घंटा बीत गया, लगभग तीन दिन हो गया ना, अभी तक अपराधी फरार है, जमीन खा गया कि आसमान निकल गया। तो हम यही कहेंगे कि यह सरकार आपराधिक घटनाओं का जननी हो चुका है। इनके सरकार में जिस प्रकार से जघन्य हत्याएं हो रही है, यह तो नब्बे के दशक में भी इस प्रकार से नहीं होता था।
नहीं, एक घटना नहीं पुष्कर जी, हम किसी एक घटना को लेके नहीं बैठे। बिहार में जिस प्रकार से लॉ एंड ऑर्डर की बात कर ली जाए, सुरक्षा व्यवस्था की बात कर ली जाए, जो नीतीश कुमार दम भरते हैं कि बिहार में अपराध के ग्राफ पर अंकुश लगा है। आपको बता दें, शास्त्री नगर थाना क्षेत्र में जो चार लोगों को गोली मार दिया गया, उसके पहले उज्जवल की हत्या हो गई, फिर आप देख लीजिए कदम कुआं में सेंटी हत्या जो है, ये तमाम चीजें हैं जो बिहार की राजधानी पटना है, जहां से पूरे बिहार की बागडोर बिहार के मुख्यमंत्री संभालते हैं, बिहार के डीजीपी संभालते हैं। कटिहार की घटना भी आपको याद होगा, जिस प्रकार से जो कटिहार में छह से सात लोगों की हत्या हुई थी, मधुबनी में भी आपको याद होगा दो साल पहले जो, ये तमाम घटना इस बात को दर्शाता है कि नीतीश कुमार से बिहार काहे नहीं संभल रहा है।
इनसे संभल नहीं रहा है, इनको मालूम नहीं है। बोलते हैं यह मुख्यमंत्री के साथ गृह मंत्री भी बिहार के हैं, इनसे किसी भी घटना के बारे में पूछिए तो एकदम हाँ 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 हो अच्छा मालूम नहीं है, जानकारी लेकर के बताते हैं।
मालूम नहीं, हमको मालूम ही नहीं है।
साहब आप क्यों मुख्यमंत्री हैं, क्यों गृह मंत्री हैं, आप पद को छोड़ दीजिए, क्यों ऐसे हो रहा है? छपरा तो कम से कम पटना से कुछ तो दूरी पर है, लेकिन पटना में जो आए दिन, चाहे वह चेन लूट के मामला हो, चाहे किसी के शादी में गोली मार दिया जा रहा है या अन्य तरीके से, मतलब कि कोई भी इनके सरकार में सुरक्षित नहीं है। अपराधियों का मनोबल चरम सीमा पार कर चुका है। अगर आप बच रहे हैं तो वह ईश्वर का then है।
डीजीपी साहब क्या कर रहे हैं?
डीजीपी साहब तो जब आए थे तो बहुत चर्चा हुआ था कि इतने कड़े डीजीपी हैं कि देखते ही, इनके नाम सुनते ही क्रिमिनल भाग जाते हैं, लेकिन जब से <coughs> इनके बगल में ना डीजीपी कार्यालय के बगल में हत्या हो जाता है, उज्जवल की हुई थी, तो सब देखिए प्रशासन तभी तक मजबूत रहता है जब शासन में मजबूत व्यक्ति बैठा हो।
वो तो बोले थे कि अपराधी को खदेड़ते रहिए, उज्जवल की हुई थी।
शासन ही लचर है तो प्रशासन क्या करेगा।
एक चीज आपको याद होगा, जिस प्रकार से जो छपरा मामला जो है, दस तारीख आज तक नेट बंद है, लगातार मामला कंट्रोल में है, लेकिन विजय यादव जो है वो अभी भी फरार चल रहा है, उसके घर कुर्की जब्ती वगैरह हुई, लेकिन जो जिस प्रकार से वहीं दूसरे असामाजिक तत्वों की बात कर ली जाए, जो घर पे हमला किया गया, गाड़ियों को आग के हवाले किया गया, इन तमाम मुद्दों में, इन तमाम मामलों में जिनमें भी दोषियों ने, असामाजिक तत्वों ने कानून को हाथ में लिया, उनके खिलाफ कार्रवाई हो। आपको लगता है कि आने वाले दिनों में जो लगातार बिहार में लॉ एंड ऑर्डर, बिहार के राजधानी पटना में लॉ एंड ऑर्डर खराब हो रहा है, नीतीश कुमार संभाल पाएंगे?
इनसे तो संभलने लायक है ये नहीं है। वह तो देखिए किसी भी वह घटना के समानांतर प्रक्रिया, अगर घटना किसी के साथ घटता है तो एक आक्रोश होता है। आक्रोश कब होता है? घटना घटा, पुलिस प्रशासन कंसेस नहीं हुआ तो उसके प्रति आक्रोश लोगों का होता है। तो यह एक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया थी जो अगजनी हुआ, ये हुआ। और हम तो कह ही रहे हैं कि यह नीतीश कुमार जी से अब संभलने वाली बात नहीं है। लगातार यह राज्य जो है जातीय उन्माद में खौल रहा है, खौल रहा है। कहाँ क्या विस्फोट होगा, क्या जातीय हिंसा होगा, यह कहने से परे है। यह हम और आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। लेकिन इनके शासनकाल में कानून व्यवस्था, सुशासन, यह सब अब एक ढोंग है। उसको स्वांग कह सकते हैं, छलावा कह सकते हैं, दिखावा कह सकते हैं, जो सिर्फ पेपर में, जो सिर्फ इनके प्रवक्ताओं के द्वारा, जो सत्ता में बैठे हुए हैं उनके बयान में आता है कि हमारा बिल्कुल बढ़ रहा है, अपराध ही नहीं, यह जघन्य अपराध है।
अपराध का ग्राफ बढ़ रहा है ना, भूमिहार समाज क्या मांग करता है राष्ट्रीय जनजन पार्टी?
हम अपने पार्टी की ओर से आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से यही मांग करते हैं कि अपराधी का कोई जात नहीं होता, चाहे वह अपराधी किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का क्यों ना हो, चाहे वह भूमिहार जाति का क्यों नहीं अपराधी हो, उसको कड़ा से कड़ा सजा मिलना चाहिए।
और ऐसे जो जातीय हिंसा फैलाना चाहते हैं वैसे लोगों के चक्कर में नहीं, ऐसे लोगों पे कार्रवाई,
यह तो बिल्कुल गलत है, एकदम बिल्कुल गलत है। ऐसे लोगों, ऐसे उचक्के लोगों के चक्कर में जो <coughs> फेसबुक पर पोस्ट करके, फेसबुक पर लाइव आ करके झूठ मूठ करके बोलेंगे कि चलिए ये करेंगे, वो करेंगे, वो करेंगे, एकदम बिल्कुल ऐसे लोगों को पहचान करके कार्रवाई होनी चाहिए।
ऐसे लोगों पे कार्रवाई हो। देखिए सीधे तौर पे राष्ट्रीय जनजन पार्टी के वरीय नेता थे, प्रदेश अध्यक्ष पुष्कर जी थे हमारे साथ। इन्होंने सीधे तौर पे कहा कि अपराधियों की कोई जात नहीं होती और जिस प्रकार से बिहार में जो लॉ एंड ऑर्डर व्यवस्था बिगड़ते जा रही है, नीतीश कुमार से बिहार नहीं संभल रहा। अगर हालिया दिनों के अपराध के ग्राफ में नजर डाला जाए तो लगातार बेतहाशा वृद्धि होते जा रही है और जो भी लोग अगर कानून को हाथ में ले रहे हैं और जातीय दंगा फैलाने का प्रयास कर रहे हैं, ऐसे लोगों पर कानून अपना डंडा चलाए और कार्रवाई किया जाए। रोहित, Natraj News, पटना।